अरे नहीं, नोपिता तो आज बहुत लेट हो गया है उसने कल अपना होमवर्ग भी पूरा नहीं किया था, शायद इसलिए उसे देर हो गई है यह इंपॉसिबल है, मैं इतना सारा होमवर्ग नहीं कर सकता मुझे यह करना होगा, मुझे करना ही पड़ेगा अरे नहीं शिजुक का बाहर मेरा वेट कर रही है, बता नहीं अप्या होगा, मैं यह नहीं कर सकता समझ गया नॉबिता, तुम्हें किस न कहा कि तुम घर जा सकते हो, अँश्य सर्व, नॉबिता, यह कभी नहीं सुधरेगा शिजुक का, सॉरी तुम्हें इंतजार करना पड़ा क्या बात है, तुम इतने परिशान क्यों हो नॉबिता, क्या तुम्हारा पेट कराब है? ऐसी बात नहीं है शिजुक का, मेरा पेट बिलकुल ठीक है, दरसल वो मैं इतनी देर से तुम्हारा इंतजार कर रही थी और तुम आज मैं अपना सारा होमवक्त पूरा करूंगा और कल्सर से माफी मांग लूँगा क्या तुम्हें दिखाई नहीं देता मुझे लगता है आज का दिन ही खराब है नोबिता जल्दी से बॉल वापस फेको क्या तुमने सुना नहीं नोबिता सुनियो मेरे कान बिलकुल ठीक है ये लो मुझे एक बहुत जरूरी काम है बाई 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 अच्छा तो वह तुम्हें हो हर रोज मेरा इलास तोड़ देते हो आज हमने आपका ग्लास नहीं तोड़ा है हाँ आपका ग्लास नोबिता ने तोड़ा है फीक है उस लड़के को यहां ले कर आओ काहा बाग रहे हो मैंने कहा रुक जाओ अगर आज इन्होंने मुझे पकड़ लिया तो बहुत मारेंगे मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा नोबिता रुक जाओ अरे वो कहां चला गया आज मैं उसे नहीं छोड़ूंगा सुनियो अब हम अलग-अलग होकर उसे ढूड़ेंगे कैसा है वांटेड नोबिता जो भी उसे पकड़ेगा इनाम में उसको दस कॉमिक बुक्स मिलेंगी तुम्हारा आइडिया तो बहुत अच्छा है जियान अब इसकी कॉपीज बनाओ और सब जगा लगा दो लेकिन इनाम की दस कॉमिक बुक्स कौन दे रहा है जियान इसमें क्या पूछना सारी कॉमिक्स तुम दोगे समझे क्या हां मैं जानता हूँ अगर तुम यह जानते हो तो अब तक यहां खड़े क्यों हो अभी जाता हूँ कुछ भी हो आज मैं उससे जरूर पकड़ूंगा तुम इस जगा पर पूरी नजर रखना कहीं वो अपने घर में जाकर ना चिप जाए समझ गए समझे अब मैं जा रहा हूँ यह रास्ता तो ठीक नहीं है आज तो भस गया अगर तुम्हें नोबिता कहीं दिखे तो मुझे बता देना क्या नोबिता ने कुछ किया है सुनियों हाँ आज वो मिस्टर कामिनारी का ग्लास ओड़ कर भाग गया है क्या अब मैं घर के से जाओंगा आज तुम हमसे नहीं बज़ पाओगे नोबिता तुम कहाओ डो रेमॉन प्लीज मेरी मदद करो हलो नोबिज रेजिदेंस अरे आप तो नोबिता के सर बोल रहे हैं ना हाँ क्या नोबिता ने क्या ऐसा किया है जी हाँ वो अभी तक नहीं आया आने तो आज नोबिता को मैं उसे छोड़ूंगी नहीं अरे नहीं यह तो बहुत बुरा हुआ लगता है अब नोबिता को बचाने के लिए मुझे ही कुछ करना होगा नोबिता जवाब तो नोबिता क्या तुम सुन रहे हो मैं डोरेमॉन बोल रहा हूं नो पिता अगर तुम मेरी आवास सुन रहे हो तो प्लीज जवाब दो डोरेमॉन नो पिता अरे क्या ये तुम हो डोरेमॉन तुम इस वक्त हो कहाँ पर स्कूल के पीछे पहाडी पर जी आने सब बच्चों को मेरे पीछे लगा रखा है वो सब मुझे ढून रहे हैं क्या सब तुम्हें ढून रहे हैं हाँ मेरी मदद करो जल्दी से बैंबू कॉप्टर या एनिवेर डोर का इस्तिमाल करो सॉरी नो पिता वो दोनों ही गैजट सभी खराब है जब भी मुझे जरूरत होती है तुम्हारे गैजट खराब होते हैं सरा एक मिनट रुको मुझे सोचने दो नो पिता मेरे पास जरूर कोछ होगा मैं अभी ढूनता हूँ मिल गया दिस वे मैप ये क्या है ये मैप तुम्हें घर तक का सबसे सुरक्षत रास्ता बताएगा इससे सारी मुश्किलों से बचा जा सकता है नो पिता जल्दी मैप सेट करो अब जल्दी से मुझे पहाडी से हमारे घर तक का रास्ता दिखाओ अब इसके बाद अप्शिकल चिप्स ये तुम्हारे रास्ते की मुश्किलों को दिखाएंगे नो पिता समझ गए ना ये सब बताने में चाइम देश मत करो अप्शिकल चिप्स सेट करो अब क्या होगा नो पिता तुम्हारे तो सारे रास्ते मुश्किलों से भरे हुए है जल्दी से कुछ करो डोरेमन देखो तुम ध्यान से चलना और सर्फ मेरे बताय हुए रास्ते पर ही जाना नोबिता अब तुम पहाडी से नीचे उत्रो क्या ये सच में काम करेगा डोरेमन अब सीधे चलते हुए तुम स्कूल के सामने वाली सड़क पर आ जाओ हां रुक जाओ शायद कोई सामने से आ रहा है तुम थोड़ा पीछे होकर राइट मुड़ जाओ यहीं से मुड़ो हां ठीक है ओके अब तुम सीधे चलते जाओ अरे नहीं रुक जाओ नोबिता आगे खत्रा है तुम्हारे लिए राइट जाना ठीक रहेगा तो अब मुझे क्या करना चाहिए तुम कहीं च्छुप चाओ नहीं है अब मैं क्या करूं क्या करूं मुझे बचाओ डोरे मन प्लीज मुझे बचाओ अरे नहीं अंदर भी खत्रा है अब मैं क्या करू नो बिदा मैं ठीक हूं अचानक से डॉपर एक साइन बोट गिर गया क्या कहा मुझे यह बिल्कुल नहीं पता था कि यह स्टॉपर इतना खतरनाक है इसे यूज नहीं करूंगा दीरे दीरे आगे बढ़ते रहो नो बिदा अगर तुम जल्दी करोगे तुम मुश्किल में बढ़ जाओगे बढ़िया अब जल्दी से भागो जहां यह रोड खत्म हो जाए वहां से लेफ्ट मुट जाना लगता है मैं एक ही रास्ते पर घूम रहा हूँ मैं घर की तरफ नहीं जा रहा हूँ अब क्या करूं डोरे मॉन हिम्मत बढ़ारो नोबिता बस थोड़ी से कोशिश और करनी है समझ गए क्या हुआ डोरे मॉन भागो कितना भी भाग लो आज तुम्हें मुझसे कोई नहीं बचा सकता नोबिता रोग जाओ बचाओ अरे मॉम आप मैंने तुम्हें शॉप पर रुखने के लिए कहा था तुम यहां क्या कर रहे हो लेकिन मॉम इसमें मेरी कोई गलती नहीं है चलाओ मत मेरे साथ जब चाब चलो यह तो अच्छा हुआ अरे नोबिता इस बार बच कैसे गया कोई खत्रा नहीं वा नोबिता एक गुड न्यूज है सारे रास्ते साफ है अब तुम घर आ सकते हो वाव अरे नहीं जल्दी से वापस आओ नोबिता घर के अंदर खत्रा है नोबिता यह तो मॉम है लेकिन दूसरा कौन हो सकता है तुम इतनी देर से कहां घूम रहे थे मौम में कोई बहाना नहीं चलेगा तुम्हारे सड ने मुझे बताया कि तुम आज फिर बिना होमवर किये स्कूल गये थे नोबिता नोबिता तुम्हारी प्रब्लम क्या है मैंने तुम्हें कितनी बार समझाया है कि तुम अपना होमवर पूरा किया करो लेकि तुम होगे मेरी बात सुंचरी नहीं बचा सकता बहुत देर हो गई अब गया हुँँ आने दौश तुम्हारे पापक कर में उन्हें सारी बात बतायांगी अगर तुम से बात करेंगे तो तुम से नहीं आएंगे मेरी बात तुम सुनते ही नहीं हो लगता मैं तुम्हें कितनी बात समझे है कि कोशिट तुम नहीं करते लोगा जाहिए मिटा गल्से मैं तुम्हें और चालेगा प्लीज आप मुझे माप कर दीजिए नोबिता तुम घर पर हो आ रही हूँ अरे सुनियो तुम क्या बात है आज तुम बहुत दिनों की बाद यहां आए हो हेलो आइंटी आप कैसी है क्या नोबिता घर पर है वो उपर अपनी कमरे में है पढ़ाई कर रहा है तुम अंदर आ जाओ थैंक्यू आइंटी आज आप बहुत सुन्दर लग रही है कैसे हो नोबिता क्या तुम्हें मुझसे कोई काम है सुनियो ऐसे कोई बात नहीं है क्या तुम इसे पढ़ना चाहोगे नोबिता मैंसे पढ़ना चाहता था मैं डोरा केक्स भी लाया हूँ हाँ वाव डोडा केक्स आराम से पढ़ो और खाओ क्या सच में सच में नोबिता वाव अरे वाव मसा आ गया तेस्टी है मैं मुसीबत में फस गया हूँ मुझे तुमारी मदद चाहिए देखो नोबिता मैं ये चाहता हूँ कि जियान कल के बेसबॉल मैच में ना खेले मुझे पता था तुम बिना मतलब के कुछ भी नहीं करते मैं रिक्वेस्ट करता हूँ लेकिन जियान ही क्यों वो इस ये क्योंकि जियान अपनी टीम का एस पिचर और कैप्टन है हाँ तुमने सही कहा मैं टीम का एस पिचर और कैप्टन बनना चाहता हूँ तुम एस पिच्चर और कैप्टन बनना चाहते हो लेकिन क्यों सुनियो मेरी एक रिलेटिव है टमोमी और सच में वो बहुत सुन्दर है नोबिता तुमने उसे इंप्रेस करने के लिए बोल दिया कि तुम अपनी टीम के एस पिच्चर और कैप्टन हो तुमने ऐसा कहा? हाँ, वो कल मेरे साथ मैच देखने जाएगी नोबिता मैं उसे सच नहीं बता सकता और अगर मैंने जियान को कुछ बताया तो वो मेरी बहुत पिटाई करेगा इसमें भी कोई पूछने की बात है इसलिए मैं तुमसे मदद मांगने आया हूँ पर उसका गाना सुनेगा कौन अब क्या करें? वो तुम दोनों मुझ पर छोड़ दो हाँ, लेकिन कोई पैसे लेकर भी उसका गाना नहीं सुनेगा सबसे पहले मैं एक डूम बनाऊँगा हाँ दोरेमान, ये क्या है? एक बात और नोबिता, कोई भी इसके बाहर से अंदर नहीं देख पाएगा सच में? अब इसके बात क्या होगा डोरेमान? 3D प्लानेटेरियूम ये सब क्या हो रहा है? मैं चरू अरे ये तो सुमोर असलिंग है ये तो असली लगती है वो इसलिए नोबिता ये असली 3D इमिज को प्रोजेक्ट करता है तुम्हारे सामने पिछले साल का समर टूर्नमेंट चल रहा है क्या? ये पिछले साल का समर टूर्नमेंट है? और इस डायल को घुमाते ही वाओ पिरमेट अरे ये तो एजिप है अगर मैंने केसी सिंगिंग प्रोग्राम की इमिज को प्रोजेक्ट किया तो उसके बाद जियान अपने आपको रोक नहीं पाएगा सही कहा लेकिन डूरे मॉन इसका साइज तो बहुत छोटा है हम लोग पकड़े जाएंगे उसकी चिंता मत करो डूम के बड़ा होते ही इमिज का साइफ ही बड़ा हो जाएगा हमें बस एक बड़ा एरिया चाहिए होगा बेसबॉल ग्राउंड के सामने वाली जगा कैसी रहेगी डूरे मॉन हाँ वो जगे बिल्कुल सही रहेगी एक सिंगिंग कॉंपटिशन तुमने मुझसे कहा धना तुम जाना चाहते हो जियान फिर कभी चलेंगे आज मेरा एक इंपोर्टेंट मैच है क्या लेकिन तुम्हारे फैंस तुम्हारा इंतिजार कर रही है हाँ जियान सच में क्या तुम सबको अपना गाना नहीं सुनाना चाहोगे लेकिन मेरा तो आज बेसबॉल मैच है क्या अपने फैंस को ऐसे ही छोड़ दोगे कौन सी चीज जादा जरूरी है बेसबॉल ये सिंगिंग हाँ सही कहा सिंगिंग ज्यादा जरूरी है है क्या यह सब मेरे ही फैंज है सच में जियान और यह सब तुम्हारे गाने का इंतजार कर रहे हैं वाव मैं इसके लिए तैयार हू डोरे मौन आप सभी लोगों का इंतिजार करने के लिए शुक्रिया, आपका इंतिजार फ़त्म हुआ, अब फेमस सिंगर जियान आपको अपना गाना सुनाएंगे, तो प्लीज वेल्कम कीजिए, मिस्टर जियान ओ, थैंक यू, मैं हूँ जियान काम पूरा हो गया नोबिता, अब तुम जाकर ये बात सुनियो को बता सकते हो, अभी जाता हूँ अब क्या हुआ, मैं अपने फैंस के सामने ऐसे कपड़े नहीं पहन सकता, मुझे अच्छे कपड़े चाहिए डोरेमॉन ठीक है, समझ गया, अब मैं इसे यूज़ करूँगा एक सिंगर ऐसा ही दिखना चाहिए तुम सब तयार हो ना? सुनियो, अपनी पहली बॉल पर उसे आउट कर देना तुम चिंता मत करो, मैं अपनी टीम का एस पिचर और कैप्टन हूँ, अब मेरा कमाल देखना मैच, तुम्हे ही जीतना है ठीक है, गेम शुरू करते है सुनियो कितना खुश है, आज के मैच में जियान नहीं खेल रहा, इसलिए सुनियो पिचिन कर रहा है तुम्हारा मतलब सुनियो एक रेगुलर बिचर नहीं है मेरी आवाज सुनके सब हो जाते है, मदिहो आजियान कितना खुश है और अब मैं आप सबको अपना नया गाना सुनाओंगा, जिसका नाम है डंप्लिंग्स ओफ गर्ल्स लव अरे ये क्या है मेरे पास इसके लिए भी यह गजट है सांट चीजर ट्रंच रिसीवर बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया जियान ऐसे ही गाते रहो जियान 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 अब यही तो मैं सुनना चाहता था, क्या तुम लोग तैयार हो हाँ हाँ अओ, मैं तो थख गया यह लो पकड़ो Nobita अरे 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 चली गई Dumplings of a Girl's Love यह है Dumplings of अहां हां वाइ अरे यह तो Nobita है अहां यही तो मैं सुनना चाहता था यह है Dumplings of a Girl's Love यह है Dumplings of a Girl's Love Dumplings अरे नहीं यह क्या कोई बचाओ मुझे यह कैसे हुआ अरे तो बताइए आपको मेरा गाना कैसा लगा इनका ये पिचर बहुत अच्छी बॉल फेकता है क्या हमेशा सुनियो ही सबसे पहले बैटिंग करता है नहीं सबसे पहले जियान बैटिंग करता है लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है बॉल टेक यूर बेस मज़ा आगया मैंने तुमसे कहा था ना मैच बहुत मज़ेदार होगा ये तो बहुत बोरिंग है मैं घर जा रही हूं सुनियो बाई मेरी बात सुनो रुक जाओ अरे जल्दी करो बॉल फेको हाँ अभी फेकता हूं पकड़ो नोबिता अरे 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 ये सब क्या हो रहा है भागो तुमने सारे गाने का लिए जियान ये क्या हो रहा है मैं हूं जियान मैं हूं बड़ा अटाकतवर मेरा गला है बहुत書रीला दोरे मॉन इसे जल्दी ठीक करो मैं कोश़िश कर रहा हूं जल्दी करो दोरे मॉन अब हम इसे और नहीं मैं हूँ बड़ा अताकत वर मेरा गला है बहुत शुरीला